नमस्कार, आपका स्वागत हमारे इस YouTube channel पर। हम अभी जो कॉलेज ईयर की जो भी क्लासें हैं और ये अगर सब्जेक्ट आपके किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में है, बिल्कुल ये आते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इनमें से कुछ टॉपिक्स। तो हमारा जो सब्जेक्ट चल रहा है कम्युनिकेशन स्किल का, तो उसमें आज हम सेकंड चैप्टर को पढ़ने वाले हैं। इससे पहले मैंने फर्स्ट चैप्टर के दो वीडियोज अपलोड कर दिए हैं, आपने नहीं देखे तो जरूर देख लीजिएगा। सेकंड अपना चैप्टर जो है वो है यहाँ पर Non Verbal communication को लेकर। किससे रिलेटेड है भाई? Non Verbal communication को लेकर। अब आप में से कौन बताएगा भाई कम्युनिकेशन क्या होता है, कम्युनिकेशन का क्या मतलब होता है, आपको ये बताना है। राधेश्याम बताओ भाई कम्युनिकेशन का क्या मतलब होता है?
हम एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं।
हाँ, हम देखो कम्युनिकेशन होने के पीछे का रीजन है कि हम अपने जो विचार है या मेरे पास कोई इंफॉर्मेशन है तो वो मैं आप तक शेयर करना चाहता हूं, इसलिए हम कम्युनिकेशन करते हैं। तो कल हमने देखे थे कम्युनिकेशन के भी अलग अलग टाइप, ठीक है। तो कम्युनिकेशन के अंदर हमने वर्बल देखा था। वर्बल कम्युनिकेशन के अंदर जैसे हम किसी से वर्बली मतलब जाके बातचीत कर रहे हैं, मौखिक बातचीत कर रहे हैं, ठीक है, या हम उसको कोई आ, और जैसे लिख के बता रहे हैं कि भाई ये ये है, गूंगा है तो वो तो लिख के बताएगा, तो ये वर्बल। नॉन वर्बल में क्या, इशारे, बॉडी लैंग्वेज से, ठीक है, तो उससे वो क्या है अपन को समझाएगा कि ये जैसे अब कोई हम गेम वगैरह देखते हैं, वो गेस्चर अनुमान लगाता है कि भाई मैं ऐसे कर रहा हूँ, बताओ ये किस गाने का नाम, तो ये Non Verbal communication है, ठीक है। तो ये इस प्रकार के आते हैं इसमें, ये विजुअल विजुअल वाले जिसमें चार्ट से बच्चों को समझाते हैं, कल हमने देख लिया ये, तो ये आते हैं। अब उसमें से हमारा एक टॉपिक आ रहा है Non Verbal communication का, सेकंड चैप्टर है। तो Non Verbal communication में पढ़ेंगे क्या हम, पर्सनल अपीयरेंस क्या होता है, गेस्चर क्या होता है, पोस्चर क्या होता है, फेस का एक्सप्रेशन क्या होता है, आई कॉन्टेक्ट, बॉडी लैंग्वेज क्या होता है, और हम अपने Non Verbal communication को कैसे सुधार सकते हैं, उसके बारे में है ये आज का चैप्टर हमारा, ठीक है। तो हम ये तो है इंग्लिश के नोट, अगर आपको इंग्लिश के चाहिए तो इंग्लिश के पढ़ लेना आप, और मैं नीचे ये यहाँ पर हमारे हिंदी वाला ले लेता हूँ। देखो पर्सनल अपीयरेंस का क्या मतलब होता है। सबसे पहला है पर्सनल अपीयरेंस। पर्सनल अपीयरेंस की डेफिनेशन देखो, ये वो तरीका है जिससे कोई व्यक्ति अपने आप को फिजिकली प्रेजेंट करता है, ठीक है, जिसमें कपड़े, साज संवार और ओवरऑल जो जितनी भी स्टाइल होते हैं वो शामिल होती है इसके अंदर। वो फिजिकली खुद बताता है आपको, बोलेगा नहीं वो वो अपने बॉडी लैंग्वेज के द्वारा या अपने साथ। भाई देखो, आप किसी को अच्छे हाई फाई कपड़े पहने देखते हो तो आप क्या अंदाजा लगाते हो कि या तो वो कोई शादी में या किसी पार्टी में जा रहा होगा। सफेद कपड़े देखते हैं तो क्या कि भाई ये किसी कोई डेथ वगैरह वहां जा रहा होगा। अगर किसी के फटे पुराने कपड़े तो हम क्या अंदाजा लगाते हैं कि ये बेचारा कोई गरीब होगा। यही जो होता है आ, किसी के फटे पुराने, देखो फटे पुराने में भी आजकल कोई अंतर नहीं रहा, आजकल बड़े बड़े सेलिब्रिटी फटे पुराने पहनते हैं, तो उसके अंदर क्या चेंजेस लगाए हम लोग, ठीक है, वो भी जोगी के समान ही हो गए। तो देखो पर्सनल अपीयरेंस का मतलब होता है कि पर्सनल अपीयरेंस एक ऐसा तरीका है, मतलब अपन उसके ऊपर प्रभाव डाल रहे हैं, अपन अपने बोल चाल की मतलब अपन अपने तरीके से, जैसे वो अपन से बात कर रहा है हम उससे बरोबर ऐसे हाँ करके उसकी बात सुन रहे हैं, या हम वो बात कर रहे हैं अपन कर रहे हैं अरे ऐसे, तो वो अपनी फिर अगली जो बात होगी वो नहीं बताएगा अपन को, क्योंकि उसको ऐसा लगता है कि ये मेरी बात में इंटरेस्ट नहीं ले रहा है। तो हमारा पर्सनल अपीयरेंस क्या है, तो ये एक ऐसा तरीका है जिससे जो व्यक्ति होता है वो अपने आप को फिजिकली प्रेजेंट करता है, वो फिजिकली अपने आप को प्रेजेंट करता है उनके सामने। जैसे अभी आप ये कपड़े पहन के आए हो तो आप लोगों को क्या बता रहे हो कि भाई हम इस कॉलेज की क्लास में जा रहे हैं, ठीक है। अगर आपके जैसा आप जा रहे हो, आपके बैग पहनना हुआ, बैग के पीछे किसी कंपनी का या किसी क्लास का लोगो लगा हो, तो वो क्या समझेंगे लोग कि ये इस क्लास के अंदर या कंपनी के अंदर या कॉलेज के अंदर जा रहा होगा, ऐसा। अब देखो इसके एग्जाम्पल, अगर कोई इंटरव्यू के लिए व्यावसायिक रूप से तैयार होता है तो ये दिखता है कि उसने मौके को आ, मौके को इज्जत दी है और उसे कंपनी की संस्कृति का गहरा ज्ञान है। अब कंपनी के अंदर स्पेशल रूल्स है कि आपको ब्लैक कोट पैंट पहनने, नीचे व्हाइट शर्ट रहना चाहिए, एनी टाइम टाई होनी चाहिए। तो ये चीज अगर पहनी हुई है तो लोगों को क्या लगेगा, लोगों को ये लगेगा कि यार देखो इस कंपनी में लोग कितने मतलब अच्छे रह रहे हैं उसके साथ। अब कंपनी में काम कर रहे हैं, जीन्स एंड ऊपर चेक्स वाले शर्ट या वो गमछा बांधा हुआ व्हाइट वाला, तो फिर वो क्या लगेंगे, वो तो ये लगेंगे दो नंबर का इसमें क्या ये तो वही, तो वो कंपनी कहाँ से लगेगी, वो कंपनी लगेगी नहीं भाई। आप ही जो आप अच्छे ऐसे कपड़े वगैरह पहन के आते हो तो ऐसा लग रहा है कि भाई आप स्टूडेंट हो, ठीक है, आप वहां पर पर्टिकुलर उस जगह पे पढ़ रहे हो। आप यही यहाँ पर गले में गमछा डाले हुए हैं, देसी बालक बने हुए घूम रहे हो, तो वो हो गई नहीं, तो उसको कौन कहेगा, स्टूडेंट कहेंगे क्या, नहीं कहेंगे। ये चीज नोट करना। अब इसका क्या देखो, माहौल और ऑडियंस के हिसाब से ऑडियंस के हिसाब से ठीक तरह से तैयार होना चाहिए, साथ ही साफ सफाई और ग्रूमिंग पर अच्छे से ध्यान देना चाहिए, ठीक है। ये आपका मतलब जो पर्सनल अपीयरेंस अगर आपको सुधारना है तो ये कह रहा है कि आप उस माहौल के हिसाब से आप वहां पर कपड़े पहन के जाएं या उस माहौल के हिसाब से तैयार होके जाएं, ठीक है। तो आपको क्या है कि अच्छा लगेगा भाई कि भाई वहां, अब वहां पर शादी में जा रहे हो, कपड़े तो अच्छे खासे पहन लिए, नीचे स्लीपर पहन के जा रहे हो, कोई चूने से भरे हो, क्या मतलब, फिर कोई नहीं देखेगा उसको, उसको मतलब लोग नेगलेक्ट करेंगे कि ये कोई इसको सेंस नहीं है पहनने का। तो पर्सनल अपीयरेंस का सीधा सा अर्थ है, पर्सनल अपीयरेंस का मतलब होता है जिसमें कोई व्यक्ति फिजिकली अपने आप को रिप्रेजेंट करता है लोगों के सामने, ठीक है। अब वो अपने कपड़े से या अपने व्यवहार से हो सकता है, ठीक है। अगला देखो, अगला है उसके बाद में आपका गेस्चर। गेस्चर का हिंदी में अर्थ होता है अनुमान लगाना। क्या होता है भाई? अनुमान। इसका हिंदी अर्थ होता है अनुमान। ऊपर वाले का था कि आप अपने व्यक्तिगत तरीके से प्रभाव कैसा डाल सकते हो लोगों के ऊपर, आप अपना व्यक्तिगत प्रभाव लोगों के ऊपर कैसे डालते हो। आप किसी क्लास में पढ़ाने जा रहे हो, वहां अच्छा खासा आपने शर्ट इन कर रखा, अच्छे से आप जाके वहां पर रिप्रेजेंट कर रहे हो, तो लोगों को, बच्चों को भी लगेगा कि हाँ ये सर सभी तरीके से आ रहे हैं। अब वहां पर जा रहे हो जैसे तैसे शूज पहने हुए हैं, ठीक है, टी शर्ट पहना हुआ, टाइट जूस पहने हुए हैं, तो उसका कोई मतलब नहीं रहा। फिर वहां पर वो आप आप जो है टीचर की वहां पर आप भूमिका नहीं निभा रहे हो। तो सबसे पहला देखो इसका गेस्चर के अंदर गेस्चर क्या होता है, हाथ, बाएं और शरीर के दूसरे हिस्सों की मूवमेंट से जो भाषा को जोर देने या समझाने के लिए इस्तेमाल होती है उसे कहते हैं क्या, गेस्चर। गेस्चर का मतलब होता है अनुमान, ठीक है, अनुमान लगाना। जैसे आप ठिठुर रहे हो ऐसे से, तो क्या अनुमान लगाया हमने, सर्दी है, ठीक है। आप बार बार ऐसे हवा खा रहे हो, ठीक है, पसीनों का ऐसे कर रहे हो, तो क्या मतलब गर्मी है। ये क्या है, आप ऐसे अनुमान लगा रहे हो, ठीक है, बहुत अनुमान। जैसे आप कहीं पर खाना खा रहे हो, बहुत दूर कोई खड़ा है, कहीं जिमने चले गए हम लोग, बहुत दूर खड़ा है कोई जो खाना परोस रहा है और हम यहाँ पर बैठे हैं, ठीक है, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, अगर उसको नमक का इशारा करना है तो हम ऐसे करेंगे तो वो समझ जाएगा कि हाँ ठीक है। हम लोग ऐसे ऐसे करते हैं, हम करते हैं ना कि ये कि तो वो समझ जाता पानी लेके जाना है। तो हम अपने बॉडी के थ्रू, मतलब अपने शरीर के थ्रू जो अनुमान लगा के उनको अनुमान के थ्रू जो समझाना चाह रहे हैं उसको कहते हैं गेस्चर, ठीक है। ये गेस्चर का इसके एग्जाम्पल में देखो, बातचीत के दौरान सिर हिलाना, ये भी इसका तो गेस्चर है। जैसे वो आपको पूछता है क्या, जैसे कोई एक पिता अपने बच्चे को पूछता है क्या आज तुमने शरारत की, अब वो कहता है हाँ, मतलब वो बोलता नहीं है तो मतलब हाँ, अगर वो ऐसे ऐसे करता है तो नहीं। भाई मान लो आप दस जने बैठे हो, मैंने आपको पूछा क्या आप ये खा के आए हो क्या आज, या आप ये काम करके आए हो, तीन जने बोल रहे हैं ऐसे, तो मैं समझ गया उन तीन जनों ने किया, आप ऐसे कर रहे हो कोई तो हम समझ जाएंगे नहीं किया ऐसा। तो बातचीत के दौरान सिर हिलाना सहमति या समझना दर्शने के तरीके हो सकते हैं, ठीक है। बिना कुछ कहेंगे, बिना कुछ कहे भी अपन लोग क्या कह सकते हैं उसको कि भाई ये हो गया। अगर आप हाँ ऐसे कर रहे हो तो ये हो सकता है, ठीक है। ऐसा जैसे अब कोई बातचीत कर रहे हो, आप बीच में कर रहे हैं, तो उसका मतलब क्या, आप उसको ये कह रहे हो कि आप उस चीज में इंटरेस्ट नहीं ले रहे हो, ऐसा। अब इसका क्या ले सकते हैं अपन, हाथों से इस्तेमाल में संस्कृति के अंतर को ध्यान में रखो, क्योंकि कुछ आ, कुछ को अलग अलग परिस्थितियों में अलग अलग अर्थ हो सकते हैं। अगर आपको इशारा भी कर रहे हो, अगर आपको इशारा भी कर रहे हो तो उस इशारे में भी आप सही से अगर आप अगर वो जो गेस्चर है वो नहीं कर पाए तो आप फॉल्ट में आ सकते हो, आप फॉल्ट में आ सकते हो। अब एक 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 सीन क्रिएट करते हैं, एक कोई व्यक्ति है जिसके रियली में आंख में कचरा चला गया है, अब वो वहां पर कैसी पब्लिक प्लेस में खड़ा है, अब वो वहां पर ऐसे ऐसा कर रहा है, ऐसे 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 कर रहा है, तो अगर वो टाइम पर रहता, अगर उसको सही से समझा नहीं पाया, अगर वो ऐसा करके समझाए तो तो आगे वाला समझेगा कि इसके आंख में कुछ चला गया। अब ऐसे ऐसे कर रहा है तो वो आके कोई ना कोई दो तीन झापड़ मार के चले जाएंगे, क्या क्यों मार रहा है। तो यहां पर क्या हुआ है कि यहां पर गेस्चर भी जो आप करवा रहे हो वो भी सही होना चाहिए, वो भी सही होना चाहिए, नहीं तो वो समझेगा ही नहीं, वो समझेगा ही नहीं ना। अब नहीं समझा तो आपका तो कम्युनिकेशन प्रॉपर सही हुआ ही नहीं, ये आपका होता गेस्चर। अब बात करें पोस्चर, पोस्चर का मतलब होता है बैठने का तरीका, ठीक है भाई, आपकी स्थिति कैसी है। अब देखो किसी का बैठने का एकदम सीधा बैठता है, कोई कोई ऐसे ढीला ढाला, तो देखने से भी ये चीज भी पता चलती है, हमेशा ध्यान रखना। आप अगर कहीं मीटिंग में हो या कहीं पर, अगर कहीं पर भी हो इंटरव्यू में, अगर आप ऐसे होकर बैठते हो, वो इंसान वहीं से देखेगा कि ये आलस इंसान है। आप एकदम फ्रेश ऐसे कड़क बैठे हो तो उसका मतलब है कि ये बंदा बहुत फुर्तीला है। पोस्चर के अंदर देखो, पोस्चर की डेफिनेशन के अंदर देखते हैं सबसे पहले। <clears throat> देखो पोस्चर की डेफिनेशन देखो, व्यक्ति अपने शरीर को किस तरह से स्थापित करता है, ठीक है, व्यक्ति अपने शरीर को किस तरीके से स्थापित, मतलब वो कैसे बैठा है, ठीक है, जिसमें खड़ा होना, अब खड़े होने में भी देखो एक तो ऐसा खड़ा हो सकते हैं, एक वो ऐसे भी खड़ा रहता है रहता है तो ये खराब है, ये स्थिति खराब है। आप वहां पर खड़े होते हैं ऐसे, अब कोई होता है ऐसे दीवार से ऐसे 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 भी खड़े हो जाता है, तो ये क्या होती है, गलत चीजें बताती हैं, जिसमें खड़ा होना, बैठना या चलना शामिल होता है। अब चलने में भी पता है, आप खुद नोटिस करना, दूसरों इस चीजों पे क्यों जा रहे हो, आप खुद नोटिस करना कि आप किसी को चलते हुए देखते हो ऐसे बरोबर वो ऐसे पैर उठा के चल रहा है। हम लोग खुद भी कई बार देखते हैं ऐसे अपने इसमें कॉलेज कॉलेज मतलब क्या बोलते हैं इसमें स्कूल हॉल में जगह जगह पर कि कोई चलता है ऐसे पैर ये घसीटते, ज्यादातर लोग पैर घसीटते हुए चलते हैं, तो उनकी जो सरसराहट होती है उससे बहुत ज्यादा नॉइस होता है, तो अपन लोग फिर क्या होता है परेशान, अपन बोलते हैं कई बार यार कि किसी को चलना ही नहीं आता है इसमें। तो ये यहाँ पर क्या हो रहा है कि अपन उन चीजों से प्रभावित हो रहे हैं कि भाई देखो अगर आगे वाला सही से पैर उठा के अच्छे से चल रहा है अच्छी बात है, अब कोई ऊपर चढ़ते हैं सीढ़ियों में धड़ाम धड़ाम जोर जोर से चढ़ रहे हैं, तो इससे अपन होते हैं परेशान, फिर अपन क्या बोलते हैं यार इसको चलना नहीं आ रहा होगा, तो उसके तो इमेज खराब हो गई हमारे लिए। और अगर वो दिख गया बंदा तो फिर उसके लिए तो अपन हमेशा यही सोचेंगे ये इसको चलना भी नहीं आता ऐसा। तो पोस्चर का मतलब होता है कि वो कैसे बैठ सकता है, कैसे वो खड़ा रह सकता है, कैसे वो चल सकता है, ये सब इसके अंदर शामिल होते हैं। मीटिंग में झुक कर बैठना, ठीक है, झुककर बैठना उदासगी या आत्मविश्वास की कमी दर्शा सकता है, ध्यान रखना। अगर आप इंटरव्यू में हो, आप अगर ऐसे बैठे हो ढीले ढाले होके, तो ऐसे समझेगा कि इसके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है अपने आप की चीज को क्लियर करने में, या ये आलसी है अभी, ठीक है। जबकि सीधा खड़ा होना चौक, ठीक है, चौंकाना और तन्मयता को व्यक्त करता है। अगर आप एकदम स्ट्रिक्टली ऐसे खड़े हो तो आगे वाले को भी लगेगा कि यार ये बहुत हाईफाई है, मतलब इसको जो भी चीज पूछेंगे वो बता देगा, या इसके अंदर कॉन्फिडेंस हाई है, ठीक है। ऐसा भाई वो होता है ना, जैसे स्कूल के अंदर बच्चों का होता है ना कि जिसने होमवर्क कर रखा है या जिसको पूरी प्रार्थना वगैरह याद है या जो भी चीज़ है, जैसे बोल दिया आपको कल की दस सवाल पूछेंगे आपको कल प्रार्थना सभा में, प्रेयर में, तो अब जिसको आ रहा होगा वो तो एकदम ऐसे स्ट्रिक्टली सामने सामने रहेगा खड़ा, और जो नहीं वो एक तो नजर झुका के रहेगा, नहीं पीछे पीछे छुपेगा। तो ये चीजें हैं। अब इसके अंदर क्या है, देखो खुला और <clears throat> देखो खुला और ऐसे ढीले होकर नहीं बैठना चाहिए अपन को, ठीक है। जैसे आप दोस्तों और आप, जैसे आप यहाँ पर जो है दोस्ताना और आत्मविश्वास आपको लगा जैसे कि भाई आप इस प्रकार से बैठ सकते, वहां पर आप परिस्थिति को भी देखें, कई बार ऐसे कई बार आप परिस्थिति को भी देखें, लेकिन जितना ज्यादा आप एकदम स्ट्रिक्टली होकर बैठते हो उतना ज्यादा आपके लिए भी बेनिफिट होता है, क्यों आप एक्टिव रहते हैं उससे। अब आपको अगर बैठना ही नहीं है सही से, आप ढीले ढाले बैठे हो, आगे क्या चल रहा है वो ध्यान ही नहीं दे रहे हो, तो उसमें यही होगा। अगला देखो भाई, इसके बाद में अपना आता है फेशियल एक्सप्रेशन। फेशियल एक्सप्रेशन का मतलब होता है आप अपने चेहरे का हाव भाव कैसा दिखा रहे हो लोगों के सामने, हाव भाव कैसा दिखा रहे हो लोगों के सामने। तो पहला आता है डेफिनेशन के अंदर चेहरे के मसल्स के इस्तेमाल, ठीक, इस्तेमाल से भावनाओं और प्रतिक्रियाओं को दर्शाने के लिए अपन किसका इस्तेमाल करते हैं, फेशियल एक्सप्रेशन का, ठीक है। फेशियल एक्सप्रेशन का यूज करते हैं हम किसके लिए, मतलब अगर अपने पास कोई भी बात है या कोई भावना है हमारे पास, तो देखो भावनाओं को कैसे व्यक्त कर सकते हैं आप। अगर ऐसे मुंह को उदास करके बैठे तो कोई क्या पूछेगा आपको कि क्या हुआ भाई आज तुम्हारे, तुम उदास क्यों है। हम ज्यादा हंस रहे हैं तो क्या बोलेगा, अरे यार क्या बात है, मुझे भी बता तुम क्यों हंस रहा है ऐसे जोर जोर से। तो वो ठीक है, ये फेशियल एक्सप्रेशन होता है, मतलब अपन चेहरे, आजकल उसका नाम इमोजी में आ गया। हम कोई पूछता आगे वाला कि क्या हुआ आजकल, कैसा है भाई, पूरा इतना लिखता बेचारा आगे वाला, और हम क्या करते हैं हा हा करके भेज देते क्या हम तो खुश है, हम रो के भेजते हैं तो क्या अरे रो रहा है। स्टेटस में डालते हैं। स्टेटस का मतलब क्या है भाई, आप अपने बता रहे हो कि अभी आप किस प्रकार का फील कर रहे हो, तो आप स्टेटस पे डालते हो मैं आज वहां ट्रेवल कर रहा हूं, आज मैं ये कर रहा हूं, आज मैं खा रहा हूं, वो खा रहा हूं, वो खाऊंगा, ऐसे, ठीक है। मुस्कुराने दोस्ती के, ठीक है, मुस्कुराना दोस्ती का संकेत हो सकता है, जबकि भारी भारी आ, क्या ये लिखा हो, भारी भारी भुजाएं चिंता या उदासी को आ, मतलब आप ऐसे वैसे हो जिसमें आप मतलब ये जूरियां हैं ऐसे आप एकदम उदास ऐसे बैठे, तो वो क्या समझेगा कि वो उदास है आगे वाला, क्या है वो आगे वाला उदास है। आप एकदम हंस रहे हो उसको तो वो समझेगा अरे यार दोस्त अपना हंस रहा है, खुश है, ऐसे ऐसा। अब इसमें क्या है, अपने चेहरे के एक्सप्रेशन पर हमेशा ध्यान दो, क्योंकि देखो एक चीज ये भी ध्यान रखना, कई बार हमें इंटरव्यू वगैरह की चीजों के लिए हम जब भी कोई ट्रेनिंग वगैरह होती है वहां बताते हैं हमें कि आप जब इंटरव्यू के लिए जा रहे हो तो आप देखो जितना हंसना हो उतना ही हंसे आप। अब कोई बेचारा सवाल पूछ रहा है वो आगे वाला इंटरव्यूअर आपसे कि और ये क्या होता है ना, आप हंसे जा रहे हो हाँ, तो उसका मतलब क्या है कि आप उस पर उसका या तो मजाक उड़ा रहे हो या उसकी बात आपको फनी लगी, जबकि वो तो गंभीर कोई सवाल पूछ रहा है। वो पूछ रहा है मणिपुर के अंदर जो भी अभी वो हुई हत्या हुई जो भी हुआ, तो उसके ऊपर आपके क्या रहा, वहाँ आप हंस रहे हो, तो ये चीज़ खराब है हमारे लिए। तो ये चीज़ भी होती है। दूसरा ये भी हो सकता है कि अगर आपकी कोई ऐसी परिस्थिति लगती है कि आप उसको मुस्कुरा के आप उसको आगे वाले को सही से बता सकते, तो आप अब ज़्यादा ज़्यादा खड़ूस होके भी अगर वहां पर बैठे और बातचीत करें तो वो भी खराब है। आगे वाला अच्छा खासा आपसे हंसी भरी बात कर रहा है, वहां पर आप खड़ूस होके बता यार सर मेरा ध्यान नहीं वो, तो फिर वो आपको आगे सवाल ही नहीं पूछेगा, क्या पता आप आउट भी हो जाओ उससे ऐसे। अगला था आई कांटेक्ट। अब आई कांटेक्ट के अंदर भी देखो क्या होता है कि जो जैसे जो फॉल्ट के अंदर होता है ना, वो कभी भी आई कांटेक्ट बरोबर नहीं करता है। जो मैं अगर मैं गलती में हूं ना, अगर मान लो मेरे से कोई गलती होगी तो मैं अपने जो बॉस होगा या मेरे से जो ऊपर होगा, मेरे से जो भी मिलने वाला होगा, उस चीज़ से जो सम्मिलित होगा, मैं उससे बरोबर बातचीत नहीं करूँ, मैं चुरूंगा नजरें, क्योंकि मैं फॉल्ट में हूं। ऐसा आई कांटेक्ट का मतलब होता है कि किसी के साथ बातचीत के दौरान सीधे आंखों में आंखों देखकर अगर आप बात कर रहे हो तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस है, आप नॉन फॉल्ट के अंदर हो, आप सही तरीके से अपने आप को रिप्रेजेंट कर रहे हो। अब वो बातचीत कर रहा है ना, आप इधर उधर देख रहे हो, तो वो भी आपके ऊपर देखेगा कि यार ये क्या देख रहा है, मैं इसको कुछ बातचीत कर, फिर वो बीच में बोलेगा भाई मैं जो बोल रहा हूँ सुन रहा है कि नहीं सुन रहा है, ऐसे। तो आई कांटेक्ट भी सही होना जरूरी है। अब इंटरव्यू का एक अगर टिप रखें हम, तो जब आप इंटरव्यू में बैठे हैं तो वहां पर टेबल्स या जो बैठने वाले होते हैं वो कुछ इस तरीके से बैठते हैं कि एक जना पूरा इधर बैठता है, एक जना इधर बैठता है, तीन जने मान लो सामने बैठे। तो कभी भी ये चीज हमेशा ध्यान रखना, ये एक बहुत अच्छा पॉइंट है। आप जब बैठे हो तो आप सभी को ध्यान में रखो, आप इधर ही उधर इन तीन जनों को देख रहे हो या इधर दो जनों को देख रहे हो, ये सबसे खराब है ध्यान। उसको क्या लगेगा कि मेरे को यहाँ पर इसलिए बिठाया कि मुझे देख ही नहीं रहे। तो आप जब भी बातचीत कुछ समझा रहे हो, बोल रहे हो, हमेशा ध्यान रखना, जितने इंटरव्यू हुए अच्छे अच्छे उनके अंदर ध्यान रखना कि जो इंटरव्यू जो बंदा बैठा है जो इंटरव्यू के लिए, वो हमेशा इधर उधर देख देख के बोलता है। जैसे उसको बोल दिया कि आप बताइए पाइथन प्रोग्रामिंग के बारे में, तो वो बोलता रहेगा कि भाई पाइथन प्रोग्रामिंग के अंदर हम अच्छे खासे तरीके से सही से हम ये प्रोग्राम बना सकते हैं, ये इजी है, ठीक है, इसके अंदर सिमेंटिक्स डेटा टाइप है। तो आप बार बार ऐसा जरूरी नहीं कि बार बार उनको बोलो, लेकिन अपनी बातचीत के दौरान बार बार उनको इन्वॉल्व करो उनको। इससे क्या होगा, उनको लगेगा कि भाई देखो ये मेरे को ध्यान में रख रहा है, हर को लगेगा कि ये मेरे को ध्यान। अब आप उसको बोल के ऐसा कर रहे हो तो ये चीज खराब है ऐसा, ठीक है। अब देखो लंबे समय तक आई कांटेक्ट भरोसा और ईमानदारी का प्रतीक होता है। आप कंटिन्यू उससे आंखें से आंखें मिला के बात करो तो उसको क्या लगेगा कि यार ये बंदा भरोसे के लायक है। अब आप वो कोई समझा रहा है, कुछ बोल रहा है, आप उसमें ध्यान दे ही नहीं रहे हो, तो इसका मतलब क्या लगेगा कि भाई ये ध्यान में नहीं रह रहा है इसके। या ये जैसे मान लो एक टीचर पढ़ा रहा है, दस जने स्टूडेंट बैठे, अब उसमें से दो जने आपस में गप्पे मार रहे, तो टीचर को क्या लगेगा कि यार या तो ये इनको कोई मतलब नहीं है इस टॉपिक से, या ये पढ़ना नहीं चाह रहे। तो फिर टीचर उनको डांटता क्या बोलता है कि भाई तुम्हें पढ़ना है कि नहीं पढ़ना है, ये टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूँ ऐसे, ठीक है। आप बैलेंस बने रखो, जितना ज्यादा हो सके आप आई कांटेक्ट अच्छे से रखो उनके सामने, तो इससे क्या होगा, आपके आपके लिए जो आदर मान भाव है वो और ज्यादा बढ़ेगा उनमें। अब आता है बॉडी लैंग्वेज। अब बॉडी लैंग्वेज भी कई सारी चीजें बताती है आपको।
हम्म, ये हमारा आया भी था सर।
हाँ, बॉडी लैंग्वेज वाला कितना टाइम रहा
अच्छा।
बॉडी लैंग्वेज का देखो भाई, बॉडी लैंग्वेज के अंदर डेफिनेशन का देखो, भावनाएं और भावनाएं मतलब जो भी भावनाएं हैं आपके पास, तो उनको व्यक्त करने के लिए अपन किसका इस्तेमाल करते हैं भाई, बॉडी लैंग्वेज। आपकी क्या भावनाएं हैं तो उसको करने के लिए आप ये व्यक्त करते हैं, ठीक है। जैसे छोटा बच्चा होता ना, छोटा बच्चा, तो अब मान लो छोटा बच्चा देखना कि कोई ऊपर चीज पड़ी जहां पर उसका हाथ नहीं पहुंच रहा है, तो वो क्या करेगा, आपके ऐसे करेगा, तो आप ये समझोगे कि ये बच्चा मुझे बुला रहा है। अब उसने आप, आपने उस पर ध्यान दिया तो वो ऐसे ऐसे उंगली करके बोलेगा कि वो वो वो, तो आप समझ जाओगे कि वो सामान, वो जो ऊपर कुछ पड़ा है, खिलौना पड़ा है, वो खिलौना मांग रहा है वो। यही आप बाजार से जा रहे हो, वो बच्चा उंगली पकड़े साथ साथ में चल रहा है, तो बच्चा वो वो, वो करेगा, उसका मतलब क्या है कि ये जो सामान इसको अभी दिखा, जो भी खाने की चीज दिखी वो खाना चाह रहा है, या जो खिलौना दिखा वो लेना चाह रहा है। ये चीज क्या होता है, बॉडी लैंग्वेज होता है। आप बॉडी लैंग्वेज से उसको ये समझा रहे होते हैं। अब आपको ये लाइन मैं अभी ये पढ़ा रहा हूं, आप बोलो कि सर ये लाइन मुझे वापस बताना, ठीक है। अब आप बार बार उससे कर रहे हो कि ये नहीं ये नहीं ऊपर वाली। आप कोई शूज खरीदने गए किसी दुकान, बहुत सारी शूज की बहुत सारी लाइन है, अब आप बोलोगे वो नहीं वो नहीं वो ऊपर वाली वो वाली, तो आप अपनी बॉडी लैंग्वेज से चीजें समझा रहे हो उनको ऐसा। इसके एग्जाम्पल के अंदर देखो भाई, <clears throat> बाएं फोल्ड करना, ठीक है, ऐसे आप करके, जैसे मान लो आप किसी को ऐसे ऐसे करके बोल रहे हो, ये भी तो आप क्या उसको अलर्ट कर रहे हो, अलर्ट कर रहे हो। तो ये एग्जाम्पल तो देखो इसमें जो हमें सूटेबल लगे वो लगे, बाकी बहुत सारे होते हैं। भावनाओं को दर्शा सकता है, जबकि खुली बाहें व्यक्ति को दोस्ताना और आ, क्या होता है ये सम, आ, संवेदनशील बना सकता है, ठीक है। हम जैसे मूवी में देखते हैं वो खुली बाहें करके लपेट लिया, ये क्या है कि वो दोस्ताना बता रहा है। अगर वो ऐसे करके बैठ रहा है तो वो क्या बता रहा है, यहाँ पर आपके सुरक्षा भावना को दर्शा सकता है कि देखो ये होते हैं ना बॉडीगार्ड, ऐसे एकदम ऐसे ऐसे खड़े रहते, तो मतलब देखो हर चीज के अंदर कुछ ना कुछ अलग अलग अर्थ होता है, वो हर एक जो फीलिंग होती है वो अलग अलग चीज बताती है। ये टिप्स आ गए इसका। अपने शरीर को भावनात्मक इस्तेमाल पर ध्यान दो ताकि ये आपके संदेश से मेल खाए। आप जो कह रहे हो उसके हिसाब से आप उसको करो।
आप जो कहना चाह रहे हो वो, अब आप आगे वालों को, जैसे आप, आप आपका कोई बड़ा भाई है, ठीक है, या आप टीचर से बात कर रहे हो, टीचर को अगर आपको ये बोलना है कि सर मुझे ये समझाओ, देखना मैं बोलता हूं कि सर मुझे ये समझाओ, ये ठीक तरीका। अब बोल सर ये समझाओ, तो वहां पर वो फिर समझाएंगे, दो चीजें मिलेंगे आपको, ये चीज तो मिलेगी, उससे पहले आपको लड्डू पेड़े मिलेंगे अलग। तो ये भी ध्यान रखना है आपको। तो ये बॉडी लैंग्वेज के अंदर ध्यान रखना है आपको, बॉडी लैंग्वेज आपको ये चीज क्लियर करवाती है। अब देखो इसके बाद हमारा टॉपिक आता है tips for improving non verbal communication. आप अगर अपने Non Verbal communication को सुधारना चाहते हो तो क्या क्या टिप्स हैं। ये सवाल आज आया हुआ, अभी जो हमने एग्जाम दिया था उसमें भी आया हुआ था कि आप Non Verbal communication को सुधारने के लिए टिप्स बताएं। तीसरा या दूसरा क्वेश्चन था नॉन कम्युनिकेशन के अंदर। पहला प्रश्न है आपका, नहीं पहला पॉइंट है आपका सेल्फ अवेयरनेस। अवेयरनेस का मतलब होता है जागरूकता, ठीक है। सेल्फ अवेयरनेस का मतलब होता है अपने नॉन वर्बल क्यू पर ध्यान दो और देखो कि लोग उन्हें कैसे समझ रहे हैं। मैं अगर कोई समझा रहा हूं, कुछ बात समझा रहा हूं आपको, तो मुझे पहला सेल्फ अवेयरनेस मतलब मुझे खुद को जागरूक होना पड़ेगा, मुझे खुद को अवेयर होना पड़ेगा कि मैं समझा रहा हूं आप तीनों को, ठीक है, मैं समझा रहा हूं बीस को, मैं समझा रहा हूं पचास को, कितना ही हो सकता है। तो जो चीज मैं समझा रहा हूं उनमें से कितने लोग उसको समझ रहे हैं, कितने लोग नहीं समझ रहे हैं। अब इसको परखने का क्या तरीका है कि आप उनसे डायरेक्टली उस टॉपिक से सवाल पूछ लो। मतलब मैं जैसे मान लो कि मैं अगर इंप्रूव, मुझे ये पता चलेगा कि मैंने ये टॉपिक पूछा, आप दोनों ने बता दिया, इसने बता दिया, उसने बता दिया, इसने नहीं बताया, उसने नहीं बताया, तो क्या होगा इससे, इससे ये पता चलेगा कि दस जनों से मैं मान लो कि दस में से तीन जनों ने बता दिया, तो मुझे ये लगेगा कि सात जनों ने उसको नहीं समझा है, तो अवेयर हो गए यहाँ पर, तो मुझे फिर वो वापस अच्छे से उसको समझाना पड़ेगा, तो इससे टॉपिक क्लियर हो जाएगा। दूसरा, ऑब्जर्व अदर, ठीक है, आसपास के लोगों के नॉन वर्बल क्यू पर ध्यान दो ताकि उन्हें भावनाएं और तो ताकि उनकी भावनाएं और प्रतिक्रियाओं को बेहतर से समझा जा सके। अब आप किसी एक को फोकस करके बैठ गए या तीन जनों को या दस जनों को फोकस करके बैठ गए, आप जैसे मान लो कि एक बहुत बड़े हॉल में पढ़ा रहे हो, अब उसमें से पर्टिकुलर आपके जस्ट पास में जो बैठे हैं ना, उस रो के ऊपर ही आप ध्यान दे रहे हो, या आपको जैसे लगता है कि आप इस साइड से हाथ से लिखते हो ऐसे, आप ऐसे लिखते हो ऐसे, तो आपका ध्यान पहले कहां जाएगा, इस साइड, इस कॉर्नर पे। तो आपको ये लगता है कि मतलब आप अगर इस कॉर्नर पे ध्यान दोगे तो अब बाकी वालों को तो आपने ऑब्जर्व किए नहीं, पता किए नहीं उनके बारे में कि भाई वो पढ़ भी रहे, तो इससे धीरे धीरे उनके दिमाग में क्या आ जाएगा कि टीचर अपन को देख वैसे भी नहीं पढ़ा रहा ना, आप उनको समझा रहा, तो उनके दिमाग में आएगा तो वो क्या करेंगे, गप्पे मारना शुरू कर देंगे, यही होगा। तो ये चीज हमेशा ध्यान रखो कि आप जैसे, ये कोई टीचिंग का जरूरत नहीं, हर चीज जगह पे भी हो सकता है। आप किसी सभा में खड़े हो, किसी को कुछ भाषण दे रहे हो, तो भाषण में भी आप एक जगह को पर्टिकुलर कर दिया, वो नेगलेक्ट, वो गलत मान जाएंगे उस चीज को। ऐसे अगला आता है एडेप्ट the context, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है, अलग अलग परिस्थितियों में अलग अलग नॉन वर्बल क्यूज इस्तेमाल करना सीखो ताकि आप सबके साथ आ, सबके साथ साथ हो सके। जिस प्रकार से परिस्थिति है उस प्रकार से उनके साथ बातचीत करो आप, उस प्रकार से आप उन चीजों को समझाओ। तो इससे क्या होगा कि उन लोगों को ये लगेगा कि ये बंदा मेरा सा, मेरा साथ दे रहा है, मेरा सपोर्टर है। जैसे उस घर में परिस्थिति है उस हिसाब से आप उन उनके साथ बातचीत करो। जैसे क्या हो सकता है कि मान लो किसी घर में डेथ हुई है, अब मान लो कि मैं आप आप बताना कि कौन सा ज़्यादा सपोर्ट कर सकता। एक तो आप उनको जाके बोले हो कि देखो भाई ये जो भी हुआ खराब हुआ, ठीक है, और मान लो कि आपने कोई ऐसी बातचीत कर ली उस दौरान जिससे वो चिढ़ गया, तो अब वो तो उस बंदा, आप भले ही उससे पहले उसके लिए अच्छे काम किए होगे या आप अच्छे हो, लेकिन आपकी छवि वहाँ खराब होगी। आप एक वहाँ पर जाके उनके अच्छी आपने उनको समझाया कि भाई ये जो भी हुआ खराब हो गया, भगवान को नहीं करना चाहिए, जो भी बातचीत कर ली, फिर आप बोल देते हो कि भाई देखो कोई पैसे वैसे की भी जरूरत हो, कोई स्थिति कोई खराब हो जाए, ऐसा कुछ हो जाए तो मुझे वो, इससे आपकी छवि और ज़्यादा बढ़ गई उनके। भले ही वो आपसे नहीं मांगेगा या आपको नहीं देना पड़ेगा, लेकिन आपकी छवि तो अच्छी बन गई ना उस चीज़ में। देखो एक मारवाड़ी कहावत है, एक बार का ही हो कि एक, एक महाराज कोई गांव में गया, ठीक है, बिन गांव में गया महाराज, राजा कन गया, रा, राजा ने जान के के राजा के हाँ कि मैं थारे जिको आ नगरी है इनमें मैं कहीं मतलब भजन भजन करूँ मैं, ठीक है, भजन करूँ। राजा के करो सा, मैं थान कण मना करियो। जन उन हवेली बारे जिको बैठने जगह ही ना, बट भजन हरू कर दिया, लोग बहुत ज्यादा ऊंड होगा, धीरे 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 बहुत ज्यादा ऊंड होगा। जन राजा कहो कि भाई इन का मैं आऊँ जावा रही या समस्या रहे। जन राजा गया बिन कने, ठीक है, महाराज कन गया, राजा जान कहो महाराज ने कि महाराज यूं करो, गांव रे बीचों बीच चौपाल है बहुत मोटो, बट बैठना रे भी हाकरी है आप री जगह, मंदिर है पास में, आप बट आप रे जजम बिचा लो, जज मतलब जट बैठ या करवे, आप बट बिचा लो, ठीक है। महाराज बट गया, हरू करिया तीन चार दिन तक और बढ़िया, जिको सुनने वाला श्रोता नहीं वे बहुत ज्यादा बढ़ गया। जने महाराज जने कहीं है कि महाराज मतलब एक बहुत बड़ो एक बैनर छपायो, ठीक है, बैनर महाराज कहे कि भाई हमें अंठा भी पढ़ना चाहिए, मैं आट जो भी है भजन कर रही हूँ या मैं आट भगवान का नाम ले रही हूँ। Then भगवान ऊपर लिखा है त्यागी महाराज,
त्यागी महाराज।
नीचे लिखा है क्या मतलब त्यागी महाराज लिखा दी, नीचे लिख दियो माँ कोई भी पयो टको नहीं लेवा।
ठीक है, सेवा भाव माटे जागरण करा, ठीक है। जने बे कोई महाराज हा बार वायड़ा जन बे त्यागी जी हा बाहर लिख लार पर्दो वर्दो छपाई दियो, जागरण चलती बरोबर, बिन दिन बहुत ज्यादा भीड़ आई। जने एक जनो गियो बटे वो जा पर पांच सौ रुपया नोट एक बाजार माते जो बाजार बचावता वे पांच सौ रुपया रखिया।
हाँ।
महाराज के लार काई लिखियोड़ो त्यागी हाँ मां की चीजें फे टको नहीं लिया करा ले जाता है। एक जनो बड़ो बीच उठने आयो, वो लेने आयो पांच हजार की गड्डी टेकी। महाराज कहता ले जान टैंकर वाला मार्केट में चटका दे रहा लार काई लिखियोड़ो त्यागी हाँ मां रुपया टका नहीं ला वो ही जान मैंने। एक दिन बड़ लेना आयो बीस हजार रुपया गड्डी के वो लांजी गड्डी उन मात रखी बाजा माते। महाराज के थारे कहीं समस्या कहीं है ताने घर लारो बोर्ड लिखेड़ो त्यागी महाराज आमा एक दिन नहीं करो आटी ले ना परो नमजाओ आवड़ वो नमजायो लार सब लार बैठो जो वो कहे यार महाराज रुपया टका तो ले नहीं, आप एक आईडी स्कीम करा क्या पर नाम भी जई काम है उन तुरतरी जमी बिगड़ी थी, वो गयो फास्ट स्पीड घरे और एक लाख रुपये लेना आयो करू ला पर महाराज रे बाजा मात रख दिया कन में चेला बैठा हेंगा टे जी के हेंगा रहा कि जी उनवा टेर एक लाख रुपये माते के वो लिजान उठ रखे के महाराज के चेला वो जी को रखना वालो हो बिन कहो के चेला के कितने रुपये है के एक लाख है रुपये बाबूजी के बाजू जोड़ी में गाल दे।
हाँ। हाँ। आ गया।
जन वो कह रहा बाबूजी मैं मारे गराड़ी मार काटी के क्यों के फया मैं तो जानी था ले कोनी के गेलो ये हजारों त्यागी लाख त्यागी थोड़ी।
लाएगा।
अगला देखो भाई, प्रैक्टिस एक्टिव लिसनिंग, दूसरों के साथ जुड़ने के लिए सर हिलाना, ठीक है। अब किसने बोल दिया कि आप टूर पे चलोगे क्या, टूर पे चलोगे क्या, तो आप क्या बोलोगे, ऐसे ऐसे कर दे, मतलब आप उनके साथ शामिल हो गए। आई कांटेक्ट बनाए रखना और दूसरे पॉजिटिव गेस्चर को इस्तेमाल करना, दूसरे का जो भी पॉजिटिव गेस्चर है ना उसको इस्तेमाल करना, वो किस तरीके से बातचीत कर रहा है उसका आप यूज लो। अगला आता है कल्चरल सेंसिटिविटी। कल्चरल सेंसिटिविटी बहुत जरूरी है। देखो संस्कृति के अंतर को समझने, Non Verbal communication में विचार करना ताकि किसी भी गलतफहमी से बचा जा सके। देखो कहीं पर अगर किन्हीं को कोई ऐसा कुछ फंक्शन चल रहा है जहां पर आपको उनके हिसाब से रहना जरूरी है तो आपको वहां पर रहना पड़ेगा उनके हिसाब से। भाई ऐसे होते हैं कई बार आ, कोई ऐसा कोई फंक्शन चल रहा है तो वहां का रीति रिवाज अलग है तो उसको उसके हिसाब से रहना पड़ेगा। अब जैसे सुनील देवासी था तो अब भले ही ये कोई अच्छा काम कर रहा होगा, अच्छी पोजीशन पे होगा मान लो, लेकिन इसके घर में जैसे शादी थी, इसकी शादी थी, तो इसको अपने कल्चरल के हिसाब से वो कपड़े पहनने पड़ते, पता है वो देखे आपने, तो वो उस हिसाब से उसको लाल साफा नीचे धोती वगैरह। तो इससे क्या हुआ, इसका जो समाज था उसको ये लगा कि देखो जो लड़का है भले कितनी ऊपर पोजीशन पे चला गया लेकिन अपनी संस्कृति को नहीं भूला।
यही जो होता है मजेदार बात। और जो संस्कृति नहीं भूलता है तो उसका मतलब है कि वो अपने समाज में शामिल है। अब समाज के हटके अगर चलेगा तो समाज उसका साथ क्यों देगा? समाज तो साथ, समाज तो छोड़ो, जो वो धर्म होगा, जो वो समुदाय, वो साथ देगा ही नहीं उसका। वो बोलेगा कि ये अपने से अलग ही है तो अपन इसका साथ देके क्या कर लेंगे। भाई हर बात में कोई बोलते हैं कि भाई हमारे वो भगवान जी के जागरण है तो आप कुछ पैसा दो या आप वहां पर चलो हेल्प करो, तो कोई बोलता है हाँ चलो चलो सपोर्ट करता है, तो उससे क्या होता है लोगों को ये लगेगा कि देखो ये बहुत साथ में चल रहा है। लेकिन अगर वहां पर बोले ये मेरा थोड़ी काम है, जितना काम है बनगन करो, तो इससे क्या होगा कि आपकी पूरी छवि खराब हो गई वहां पर। तो वहां पर एक जना जाके ये चीज बोलेगा तो दस जना अगर बैठा दस में ये चीज फैल गई तो आपकी तो छवि खराब हो गई, आपकी छवि खराब हो गई। ऐसे अब प्योर इंग्लिश के अंदर भाषण झाड़े जाओ, वहां पर मारवाड़ी के अंदर गप्पे मारनी है, मारवाड़ी के अंदर उनसे भाई वो समझ ही नहीं रहे हैं इंग्लिश में, तो आप इंग्लिश में क्यों चीजें उनसे समझा रहे हो ऐसे ऐसा। तो ये चीजें होती है, ठीक है। तो ये आपका सेकंड चैप्टर क्लियर हो गया, ठीक है भाई, ये सेकंड चैप्टर हो गया जिसमें हमने ये सारी चीजें क्लियर कर ली है। पर्सनल अपीयरेंस का मतलब आपका खुद का व्यक्तिगत प्रभाव कैसा है, ठीक है। गेस्चर, अनुमान कैसे लगाया जा सकता है उसको, बच्चे का मैंने एग्जांपल दिया। पोस्चर, आप बैठने की चीजें होती है, आप कैसे खड़े हो, कैसे चल रहे हो, वो चीजें इसके अंदर। फेस एक्सप्रेशन, मुंह से कैसे क्या आप इशारे से बातचीत कर रहे हो। आई कांटेक्ट, नजर से नजर अगर मिला के बात करेगा तो ये भरोसे का प्रतीक है। नजरें चुरा रहे हो इसका मतलब है आप फॉल्ट में हो, आप चोर हो। बॉडी लैंग्वेज का मतलब होता है आप हाथों के इशारों से कुछ समझा रहे हो, ठीक है। और इंप्रूव, ये इंप्रूव करने वाला अपन ने समझ लिया अभी, ठीक है। आप अपने Non Verbal communication को कैसे इंप्रूव कर सकते हो, ठीक है। तो भाई जो भी जिन्होंने वीडियो को भी देखा है, अगर आपको कोई टॉपिक और समझना है तो नीचे लिख दीजिएगा, और ये वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। धन्यवाद।